उद्धव ठाकरे तो कहते हैं कि यही चीज आपने अगर 2019 में की होती तो आज ढाई साल तो मुख्यमंत्री पद मिलता BJP के पास। आज की स्थिति में अगर ये सरकार और आपको 2004 का पूरा टर्म, क्योंकि महाराष्ट्र में कोई प्रेडिक्शन करना बहुत डिफिकल्ट है, कहां से कहां चेंज होगा, ये 2020 का मैच, तो आपको तो अभी पूरे 5 साल तक मुख्यमंत्री पद मिलेगा ही नहीं। अगर वही 2019 में अगर समझौता कर लेते तो ढाई साल का चीफ मिनिस्टरशिप मिल जाता।
नहीं, देखिए, सवाल ये था कि हमारे नेताओं ने उद्धव जी के सामने 10 बार ये घोषणा की कि ये चुनाव देवेंद्र फडणवीस के नेतृत्व में लड़ा जा रहा है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने की, अमित शाह साहब ने की, हमारे सारे बड़े नेताओं ने की। उस समय तो उद्धव जी भी ताली बजा रहे थे। और इतना ही नहीं, उद्धव जी ने स्वयं ये घोषणा की। तो जब ये तय था कि देवेंद्र फडणवीस के नेतृत्व में हम चुनाव लड़ रहे हैं और मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार मुझे जब सबने मिलकर, अकेले मोदी जी ने नहीं, शिवसेना और BJP ने मिलकर घोषित किया, उसके बाद अचानक जब आपके ध्यान में आता है कि नंबर ऐसा फंसा है कि तीन पार्टियां एक साथ आ जाए तो हम लोग मुख्यमंत्री बन सकते हैं, तो अचानक आप उसको बदल देते। आपने इस पूरे दरमियान कभी नहीं कहा, नेवर। और मैं वापिस बहुत स्पष्टता के साथ कहता हूं, शिवसेना को ढाई साल मुख्यमंत्री पद देने का कभी फैसला नहीं हुआ था, कभी नहीं हुआ था। और मैं उसके आगे जाकर आपके सामने तथ्य भी रख देता हूं कि इनफैक्ट जिस समय उन्होंने ये शर्त रखी कि ढाई साल मुख्यमंत्री पद हमको चाहिए, उस समय हमने कहा ये अलायंस नहीं होगा और हम लोग निकल गए। उसके बाद तीन दिन बाद वापस हम बैठे, हम लोगों ने हमारी पालघर की सीट कैंडिडेट सहित शिवसेना को दी और हमारा अलायंस हुआ। तो ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट स्पष्ट था कि मुख्यमंत्री का कोई, हाँ, उनको ये हमने जरूर कहा था कि पिछले बार उनको हमने कम मिनिस्ट्री दी थी, हम इस बार ज्यादा मिनिस्ट्री देंगे, ये बिल्कुल कहा था उनको। और उन्होंने कहा था एक दो तीन मिनिस्ट्री हमको चाहिए, हमने कहा था वो भी देंगे, बट chief minister के बारे में कभी नहीं कहा था। अगर कहते तो देखिए, बिहार में हमने दिया उस समय, हमारे से तो बहुत कम सीटें आई उनकी, लेकिन जब हमने उनको अनाउंस किया था नीतीश जी को, तो हमने उनको बनाया। तो अगर हम ऐसा अनाउंस करते तो बिल्कुल बनाते। तो इसलिए ये जो बात है ना, ये एक प्रकार से एक पॉलिटिकल, मतलब एक प्रकार से ये एक तत्व की बात है। और इसलिए ये जो अब वो कह रहे हैं अब ये जो कह रहे हैं कि उस समय हमारे साथ आते तो इनको ढाई नहीं चाहिए भाई, ढाई साल। हम लोग देखिए बेईमानी से ढाई साल नहीं लेंगे।
लेकिन आपने यहां पर जब विपक्ष में आप थे, विपक्ष नेता विपक्ष के तौर पर थे, तब आप ये बार-बार कह रहे थे कि हमारा मैंडेट है, हमको ये करना है कि अपने बलबूते पर हम महाराष्ट्र में सरकार है। आपका ये सपना रहा है हमेशा से, लेकिन उसके बावजूद आपने अभी पार्टनर आपके साथ में रखा हुआ है। अब उसके वजह से होगा ये कि शिंदे जी तो कह रहे हैं कि अब इसके बाद में सारी जो चुन-, सारो, सा-, सारे जो चुनाव होंगे वो आप एक साथ गठबंधन में, अ, अ, फाइट करेंगे, तो अब आपके अपने बलबूते पर सरकार आने का तो सपना नहीं पूरा हो पाएगा।
ऐसा है कि ऐसी कौन सी पार्टी है जो ये नहीं चाहती कि अपने बलबूते पर चुन कर आए? सारी पार्टियां ये चाहती है, लेकिन एक पॉलिटिकल रियलिटी भी होती है। अपनी शक्ति को बढ़ाते जाना ये हर पार्टी का उद्देश्य होता है। कोई भी पार्टी दूसरी पार्टी को साथ में लेकर जिंदगी भर नहीं चलना चाहती, लेकिन आज की पॉलिटिकल रियलिटी ये है कि शिंदे जी की जो बाळासाहेबांची शिवसेना है उसको साथ में लेकर ही हमको आगे बढ़ना है, चाहे वो बीएमसी का चुनाव हो, चाहे अगला विधानसभा का चुनाव हो या उससे पहले आने वाला लोकसभा का चुनाव हो, ये सारे चुनाव हम बाळासाहेबांची शिवसेना यानी शिंदे जी की शिवसेना के साथ मिलकर ही लड़ेंगे, ये हमने तय किया।